नमस्कार दोस्तों आप सब्लम का एक नई वीडियो में हर्दिक स्वागत है अनपात और समानपात के चार प्रसंद लेकर रहे हैं चारों प्रसंद जो हैं अलग-अलग टाइप के हैं यानि इनके नीचर अलग हैं और बारी-बारी से सॉल्ब करेंगे आपनों को पता है आज आज कल के एकजाम जो होते हैं उसमें अनपात और समानपात हर एक टॉपिक से आता ही आता है ठीक है तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहला प्रसंद कुछ इस प्रिकार से दिया गया है सोनी मोनी और टोनी को 2400 रुपे इस अनपात में बाटे गए हैं दिखिए जि पर मोनी और टोनी तो इनके नाम दिख लेते हैं पहला है सोनी ठीक है दूसरा मोनी तीसरे टोनी ध्यान लखिएगा अच्छे से देखिएगा क्योंकि हर एक प्रसंद जो है अलग नीचर पर आधरी थे और यहां पर कुल रुपे जो दिये गए हैं हम अच्छे से समझाएं तो 2400 रुपे टोटल बांटनी है उनका अनपात दिया गया है सोनी का अनपात दो और मोनी का यहां पर है तीन टोनी का है पांच यहां पर पुछा गया है सबसे अधिक धन किसको और कितना मिला है देखिए सबसे अधिक धन निकालेंगे उससे पहले हम जितना भी अनपात का योग कर लेते हैं तो अनुपाती योग देखेंगे कितना है अनुपाती योग मींस अनुपात का योग कर लेते हैं यानि जोड लेते हैं इसमें तो टोटल अनुपात के पहला कितना है दो प्लस तीन प्लस पांच इन सभी को जोड़ेंगे तो अनुपाती योग कितना मिल तो वही सबसे अधिक धन प्राब्त करेगा ठीक है और इनको मिलेगा कितना ये बताना हमको है देखए तो यहां पर टोनी का जो रहेगा अनुपात तो वो टोनी का अनुपात है 5 यहां पर और अनुपाति योग यानि कुल अनपात का योग कितना है इन सभी को जोड़ करके जितना आता है वो सब नीचे रखा जाता है अब जितने रुपए हमें बाटने होते हैं अनपात यहाँ पर रखते हैं उसे multiply करते हैं ठीक है उसका हिस्सा हम पता कर लेते हैं इस तरीके से अब यहाँ पर पांच एकम पांच कट देंगे पांच दूना दस अब यह दो से कट जाएगा दो कम दो दो कम दो दो दूनी चार और दो जीरो बचे थे यानि यह बारा सो आ गया तो हमें answer कितना मिल गया बारा सो तो यहाँ पर option B जो है इसका right answer है अब यह 1200 amount किसका है तो आप बताएंगे टूनी का तो सबसे अधिक धन किसको और कितना मिला तो सबसे अधिक धन जो है टूनी को मिला कितना मिला है तो आप बताएंगे 1200 अगला परसंद दिया गया A, B और C में रुपे 3500 इस परकार वित्रित किये गए कि A अनपाद B यहां दिया गया बराबर 5 अनपाद 4 यानि A B का अनपाद दिया गया है 5 अनपाद 4, B, C का अनपाद दिया गया है 3 अनपाद 2 तो B को कितना रुपया प्राप्त होगा देखे जब भी इस तरीके से प्रिशन आएगा आपको नीचर समझना है तो यहाँ पर तीन लोगों की बात हुई है A, B, C तो हम अनपात इनका बनाएंगे A, B, और C इस तरीके से लिखेंगे जब भी इस तरीके से आए ठीक है ध्यान लिखेंगे गया तो A और B का अनुपात कितना यहाँ पर दिया गया है 5 अनुपात 4 तो A हमारा 5 है और यहाँ पर B हमारा कितना है 4 तो 5 अनुपात 4 मैंने लिख लिया अब B और C देखिए यहां पर B दो बार आया है तो इसलिए मैंने B को यहां पर बीच में लिखा हुआ है जब इस तरीके से कंडिशन आए दो पूछे जाए A B जैसे बताया अब इसी पूछ रहा है या P Q बताया क्यूर ऐसे करके पूछे ठीक है जो चीज दो बार रिपीट हो उसको बी खाली बचिती यहां पर box बना लिजीगा ताकि आप याद रखे अच्छे से यहां पर संख्या इससे पहले जो संख्या चार है इसी को रिपीट किया जाता है इसके सामने box बना यानि तीन संख्या रिपीट होगी अब सीधा सीधा जो इस तरीके से गुड़ा करेंगे चार थी का अनपात निकल के आ गया है. ए का अनपात 15 बना. बी का अनपात 12 और सी का अनपात 8 यहाँ पे बन गया. अब हम टोटा रुपए को बाढ़ सकते हैं. अब सबसे पहले हम अनपाती योग कर लेंगे. अनपाती योग कितना है? ठीक है जितना भी अनपात है इसको जोडेंगे तो अनपाती योग हो जाएगा 15 यहाँ पे 12 आठ हो जाएगा 20 अब 20 15 हो जाएगा 35 तो अनपाती योग टोटल कितना हो गया 35 अब टोटल 35 में हिस्सा किसका पूछा गया है अब बारा यानपाती योग और किस रुप़े को बाटना है तो 35 को बाटना है तो 35 सो में हिस्सा बताना उसका कितना होगा 35 सकम 35 और 25 सकम 35 बच गया था 12 कमर यानि 12 सो आ गया इसका पूरा कितना आ गया तो आप बताएंगे 1200 बस यह तरीका देखिए इसमें थोड़ा सा चेंज तॉपर पर आपका अनसर आजाएगा तो इसका आप्शन निकाल सकते हैं अनुपात निकलाएगा अनुपात के बार टूटर अनुपात ही योग करिये इस प्रकार बांट ये कि P को Q का दूना और Q को R का आधा मिले तो Q का हिस्सा क्या होगा देखिए ऐसे प्रसुनों को बहुत ही सावधानी से स्वालब पढ़ना होता है तो टोटल एमांट यहाँ पर हमको बांटनी है 2000 यहाँ पे तीन लोग हैं P, Q, R तो P और Q और R का हमें निकालना है अनुपात ठीक है तो उससे पहले यहाँ पे जो रिलेशन बताया गया है उससे हम निकाल लेते हैं देखो P को Q का दूना बोला गया है यानि P पराबर Q का दूना यानि दो गुना इस तरीके से लिखेंगे अब P और Q एक साइड में कर लिजिए तो P अब इदर मल्टिप्लाइ में तो इदर आज रहेगा डिवाइड में इदर बचेगा कितना 2 इसके निचे रखेंगे 1 तो यहाँ से अनुपात हमारा कितना निकला आया P बराबर 2 हो गया P का संबन 2 से है Q का संबन 1 से है ठीक है इस तरीके से देखेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से लिख सकते हैं आप समझने के लिए P Q तो P हो गया 2 और Q हो गया 1 ठीक है तो यहाँ पर value रख सकते हैं P हो गया 2 और Q कितना हो गया 1 ठीक है अब दूसरा यहाँ पर देखेंगे Q को R का आधा मिला यानि Q को R का आधा मिला आधा कैसे लिखा जाता है 1 upon 2 फिर इसी तरीके से Q यहीं पर रहेगा और R यहाँ पर गुड़े में है तो इधर आजाएगा डिवाइड में तो ऐसे रख द ठीक है तो यहाँ पर Q कितना है 1 है तो 1 लिखेंगे R कितना है 2 तो 2 लिख देंगे अनुपाद तो Q और R तो Q कितना हो गया 1 और R कितना हो गया 2 देखिए Q R का यहाँ पर अनुपाद दिया गया है और P Q का यहाँ पर दिया गया है Q यहाँ पर भी आया Q यहाँ पर 2 बार आ क्यों इसलों मैंने बीच में रखा था अब इस साइड में box काली है यहां पर वैलू भरनी है ठीक है यहां पे वैलू सिप्हले संक्या बरिजैगे इसके सामने इधर आजाेगी अब यहां पर सब्सक्राइब निकाल लेना है किया निकालना है अनुपाती योग कितना हो जाएगा यहां पर 2, 2, 4, 1, 5, इन सभी को जोल लेना अनपातों को, ठीक है, तो टोटल अनपाती हो, कितना मिल जाएगा, 5, अब हिस्सा किसका पूछा गया है, क्यों का हिस्सा पूछा गया है, तो Q का अनुपात कितना है 1 तो 1 यहाँ पर लिख देंगे टोटल अनुपाती यो कितना था 5 टोटल रुपे कितने बाटने थे 2000 तो 2000 में इसका हिस्सा बताना कितना होगा तो 2000 में देखेंगे 5 एकम 5 अब 5 चोके 20 और 2 0 बचे थे यानि आंसर आगे हमारा कितना 400 5 चोके 20 लगेगे न यहाँ पर 400 बचेगा तो 400 इसका राइट अंसर होगा तो आप्शन भी यहाँ पर इसका राइट अंसर है देखिए सभी के नेचर थोड़ा थोड़ा अलग है कोश्चन इजी भी हैं हाड भी है अगला परशन दिया गया कोई धन हमें धन नहीं पता है कोई धन P, Q, R में 3 अनपाद, 5 अनपाद, 7 के अनपाद में बाटी गई है यद Q का भाग 1500 हो तो P और Q के भागों में अंतर ग्याद कीजिए देखिए P, Q, R का यहाँ पर दिया गया है अनपाद, ठीक है P, Q और R तो P का अनपाद दिया गया 3 और यहाँ पर 5 और 7 तो इस तरीके से अनपाद यहाँ पर दिया गया है ठीक है और यहाँ पर बताये गया है यदि Q का भाग 1500 है अगर Q का भाग 1500 है ठीक है तो यहाँ पर 1500 से, तो Q का भाग कितना है 1500, तो यानि 5 यूनिट का मान दे रखा है कितना 1500, एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा 1500 को इस 5 से डिवाइड करेंगे, 5 कब 5 5, 3, 15, 2, 0, यानि 300 आ गया, एक यूनिट बराबर कितना हो गया, 300 ठीक है, तो हमारा यहाँ पर आजाएगा, एक यूनिट बराबर 300, अब पूछा गया था P और R के भागों में अंतर तो P और R का भागों में अंतर यहाँ है, तीन यहाँ है, साथ, तो अंतर कितना दिखाए पढ़ रहा है, 4 का अंतर दिखाए पढ़ा है और एक यूनिट का मान है 300 तो 4 यूनिट का मान कितना हो जाएगा तो 300 से गुड़ा कर देंगे तो 4 तियां 12 यानि 1200 का निकलीगा हां पर इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा 1200 तो option A यहां पर इसका राइट अंसर हो जाएगा तो इस तरीके से 4 प्रशन हमने लगी कमेंट करके बताइएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा सेयर करिएगा